Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं भारती। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं कि कैसे आप अपने लिए एकदम फिट और perfect size की ब्रा बाय कर सकते हैं और उसको वियर भी कर सकते हैं, क्योंकि रिसर्च के अकॉर्डिंग 80% फीमेल अपने साइज़ से बिग साइज़ की ब्रा वियर करते हैं, जिससे उनको ब्रेस्ट सेगिंग की प्रॉब्लम होती है। और 70% ऐसी फीमेल होती है जो अपने साइज़ से कम साइज़ की ब्रा वियर करते हैं, जिससे उनको ब्रेस्ट में दर्द की प्रॉब्लम होती है। सो, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि कैसे आप अपने लिए खुद एकदम perfect size की ब्रा find कर सकते हैं और उसको वियर भी कर सकते हैं, जिससे आपको ब्रेस्ट सेगिंग की प्रॉब्लम नहीं हो, ब्रेस्ट में दर्द की प्रॉब्लम नहीं हो और आपके जो बॉडी का फिगर है ना वो एकदम अच्छे से उभर के आए, जिससे आप एकदम कॉन्फिडेंट और अच्छे रहें। आपको पता है क्या फर्स्ट टाइम ब्रा कब बनी थी, किसने पहनी थी और कैसे बनाई थी? फर्स्ट टाइम में ब्रा फ्रांस में बनी थी। फ्रांस की जो फर्स्ट मॉडल थी हार्मिनी कॉडल, उन्होंने 1869 के अंदर एक जैकेट के दो टुकड़े काटकर उनको जोड़ने के बाद ब्रा बनाई थी। तभी से ब्रा बनना शुरू हुई थी और तभी से फीमेल्स ब्रा वियर करती आ रही हैं। बट कुछ फीमेल्स ऐसी हैं जिनको पता ही नहीं लगता है कि ब्रा का साइज़ कैसे find किया जाता है या फिर कब किस टाइप की ब्रा वियर की जाती है। जैसे मान लीजिए आप घर पे हो तो आप नॉर्मली जो कॉटन की ब्रा है उनको ही वियर करें, वो आपके लिए कंफर्टेबल रहेगी। या फिर आप बाहर जाते हो, ऑफिस गोइंग गर्ल हो, या फिर आप सूट वियर करते हो, टॉप वियर करते हो, कुछ भी वियर करते हो, उस टाइम पे आपको पैडेड ब्रा ही वियर करनी चाहिए, जिससे आपके जो निपल्स के जो डॉट्स हैं ना वो नहीं विजिबल हो। क्योंकि गर्ल्स सबसे ज़्यादा अनकंफर्टेबल तभी फील करती है जब उनको ठंड लगती है या फिर निप्पल के डॉट्स किसी रीज़न से उभर कर दिखते हैं, तब उनको बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल लगता है। मतलब स्कूल में भी जब बॉयज़ स्कूल में गर्ल्स होती हैं या फिर मार्केट में कहीं होती है, जब उन्होंने शर्ट या फिर एकदम ऐसे टाइट सूट वियर किए हुए होते हैं और उनके निप्पल्स के डॉट ऐसे उभर के दिखते हैं ना, तो बहुत ज़्यादा मतलब अनकंफर्टेबल लगता है। लाइक मुझे तो लगता ही था, तो मैं सोचती थी यार क्यों ना कोई ऐसा मिले जिससे मेरे निप्पल्स के डॉट नहीं दिखे। जब निप्पल्स के डॉट शो होते हैं तो बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल लगता है, तो उनको अनकंफर्टेबल नहीं लगे इसलिए, और कपड़ों के अकॉर्डिंग ही उनको अलग अलग टाइप की ब्रा वियर करनी चाहिए। लाइक लाइक अगर आप जिम जाते हो तो जिम जाते टाइम गर्ल्स स्पोर्ट ब्रा क्यों वियर करती है? स्पोर्ट ब्रा वियर करने का एक रीज़न है, जब गर्ल्स एक्सरसाइज करते हैं तो कहीं ना कहीं उनकी जो ब्रेस्ट है ना उसकी ग्रोथ होती है और धीरे धीरे वो ग्रोथ होती है, एकदम से नहीं होती है। तो उस ग्रोथ को फिट एंड फाइन रखने के लिए ब्रेस्ट को सपोर्ट चाहिए होता है, इसीलिए गर्ल्स जिम के अंदर जो स्पोर्ट ब्रा है उसको वियर करते हैं, जिससे उनके ब्रेस्ट को सपोर्ट मिले और ब्रेस्ट सेगिंग की प्रॉब्लम नहीं हो, इसके लिए वो जिम के अंदर स्पोर्ट ब्रा वियर करती हैं। अगर आप ऑफिस गोइंग गर्ल है या फिर आप स्कूल जाते हैं, कोचिंग जाते हैं, कहीं पर भी जाते हैं, तब आपको हमेशा पैडेड ब्रा ही वियर करनी चाहिए। अब आप सोच रहे होंगे कि पैडेड ब्रा कैसे सेलेक्ट करते हैं, क्योंकि जो नॉर्मल ब्रा होती है ना वो तो जो कमर की साइज़ होती है उसी के अकॉर्डिंग हम लोग बाय कर लेते हैं, बट अब पैडेड ब्रा कैसे बाय करें उसके लिए आपको कन्फ्यूजन कुछ ज़्यादा होता है। तो जो नॉर्मल ब्रा होती है, लाइक अगर आपकी कमर का साइज़ है 28, तो हम लोग नॉर्मल शॉप पे जाके बोल देते हैं कि भैया 28 साइज़ की ब्रा चाहिए, बट यहाँ पर कंडीशन कुछ अलग है। अगर आपको पैडेड ब्रा चाहिए तो पैडेड ब्रा में ब्रा को सेलेक्ट करने के लिए कुछ अलग रूल्स होते हैं, उसी के अकॉर्डिंग आप अपने लिए एकदम perfect fitted padded bra buy कर सकते हैं। उससे आप अपने कमर के साइज़ के अकॉर्डिंग ब्रा नहीं मिलती है। और जो पैडेड ब्रा होती है उनमें थर्टी नंबर से लगा करके thirty two, thirty four, thirty six, thirty eight इस टाइप से ब्रा मिलती है, बट इनमें भी इंक्लूड होते हैं इनके कप साइज़। तो कप साइज़ के अकॉर्डिंग आपकी जो ब्रा है वो आपके लिए फिट होती है। अब आपको नहीं पता है कि कैसे आप अपने लिए कप साइज़ के अकॉर्डिंग एकदम फिट ब्रा बाय कर सकते हैं, तो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक सिंपल सी ट्रिक। इस ट्रिक को फॉलो करते हुए आप अपने लिए एकदम परफेक्ट और फिट टाइप की ब्रा बाय कर सकते हैं और उसको वियर भी कर सकते हैं। एंड सीरियसली उस ब्रा को वियर करने के बाद आप एकदम कॉन्फिडेंट और अच्छी रहेंगी, क्योंकि इस ब्रा को वियर करने के बाद आपके जो निप्पल के डॉट्स हैं ना वो नहीं विजिबल होंगे, और वो विजिबल नहीं होंगे तो आप अनकंफर्टेबल होंगे ही नहीं। अब आती है बात फर्स्ट टाइम ब्रा कब वियर करनी चाहिए। तो फर्स्ट टाइम ब्रा तभी वियर कर लेनी चाहिए जब लड़कियां अपनी प्यूबर्टी एज में चल रही होती हैं और उनको उनके ब्रेस्ट में दर्द होना शुरू हो जाता है, तभी से उनको ब्रा वियर कर देनी चाहिए। बहुत सारी गर्ल्स ऐसी होती हैं जिनकी एज होती है फोर्टीन टू फिफ्टीन ईयर की एज हो जाती है उनके, बट उनके ब्रेस्ट की ग्रोथ नहीं होती है, तो उनको ब्रा वियर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप अपनी फ्रेंड को देख के ब्रा वियर करते हैं तो वो गलत है। अगर आपको ब्रेस्ट में ग्रोथ होती है तभी आपको ब्रा वियर करनी चाहिए। अगर आपको ब्रेस्ट में ग्रोथ नहीं है तो आपको ब्रा वियर करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। अपने लिए एकदम परफेक्ट और फिट साइज़ की ब्रा को बाय करने के लिए और उसको समझने के लिए आपको आसानी रहे, इसकी वजह से मैं आपको इस डमी पर मेज़र करके बताऊंगी, जिससे आपको समझने में आसानी रहेगी और आपको पता लगेगा कि आपको किस साइज़ की ब्रा आती है। ब्रा सेलेक्ट करने के लिए कुछ रूल्स होते हैं, जिसमें से रूल नंबर होता है वन। जो ये चेस्ट का साइज़ होता है ये हमेशा इक्वल ही आता है। जो ब्रा बनती है वो ब्रा बनती है like thirty two, thirty four, thirty six, thirty eight. Bra कभी भी ऐसे नहीं बनती है twenty seven, twenty nine, thirty one, thirty three इस टाइप से ब्रा कभी भी नहीं बनती है। तो जो ब्रा बनती है वो इक्वल साइज़ की ब्रा बनती है, इसीलिए जो आपके चेस्ट का साइज़ होगा वो भी इक्वल ही होना चाहिए। कप का जो साइज़ होता है, कप साइज़ के अंदर डबल ए मीन्स होता है ज़ीरो, ए मीन्स होता है वन, बी मीन्स होता है टू और सी मीन्स होता है थ्री, ए डी मीन्स होता है फोर और ई मीन्स होता है फाइव। इसी टाइप से जो आपके कप के साइज़ होते हैं ना वो निकल के आते हैं। अब अपने लिए ब्रा का साइज़ और कप का साइज़ कैसे मेज़र करना है, तो उसके लिए आपको लगेगा एक इंच टेप। बैंड साइज़ को मापने के लिए आपको इंच टेप को ऐसे ही लेना होगा, ना तो ये एकदम ज़्यादा लूज़ होना चाहिए, ना ही एकदम टाइट होना चाहिए, जिससे आपको पहनते टाइम यहाँ निशान हो जाए। तो आपको एकदम नॉर्मल ही रखना है इंच टेप को।
तो मैं रखती हूँ ये बैंड का साइज़ यहाँ पर बहुत ही कम आता है, ये डमी है इस वजह से बैंड का साइज़ बहुत कम है, मतलब 22 बैंड का साइज़ आ रहा है, तो ऑब्वियसली इतने कम साइज़ की ब्रा तो होगी ही नहीं। इसलिए मैं आपके साथ जो अदर नाप है ना वो शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैं बैंड का साइज़ लेती हूँ 27 और 27 में 5 और ऐड करने हैं, तो 27 प्लस 5 इज इक्वल्स टू होते हैं 32 एंड ये होता है हमारा परफेक्ट एंड फाइनल बैंड का साइज़। और उसके बाद लेना है अब ब्रेस्ट का साइज़। तो ब्रेस्ट का साइज़ लेते टाइम एक बात आप ज़रूर ध्यान रखना, जो आपके निपल्स वाला एरिया है ना वहीं से आपको आपके ब्रेस्ट का साइज़ लेना है, उसी से आपके जो कप का साइज़ है ना वो परफेक्ट बैठेगा। अगर आपने थोड़ा नीचे से या फिर बहुत ज़्यादा ऊपर से ले लिया तो आपको थोड़ा लूज़ भी हो सकता है और नीचे से लिया तो थोड़ा आपको टाइट भी हो सकता है। इस वजह से जो निपल वाला एरिया है आपको वहीं से आपके ब्रेस्ट का साइज़ लेना है। देन यहाँ पर ब्रेस्ट का साइज़ है 33, तो अब कप का साइज़ मालूम करने के लिए करना होगा 33 minus thirty two is equals to होता है 1, तो 1 मीन्स होता है ए। यहाँ पर जो ब्रा का साइज़ है वो आता है 32 ए। 32 ए बहुत ही कम, मतलब बहुत ही कम साइज़ की ब्रा होती है और इस ब्रा में मतलब जिनका ये नाप होता है ना उनको ज़्यादा ऑप्शंस नहीं मिलते हैं। इस वजह से आप 32 ए को छोड़कर आप 32 बी पर भी जा सकते हैं, वो आपको ज़्यादा लूज़ नहीं रहेगा, ना ही ज़्यादा आपको मतलब ऐसा लगेगा कि आपने क्या ही पहन लिया है इस टाइप सा। इस वजह से आप 32 ए को छोड़कर आप 32 बी की तरफ जा सकते हैं। उसमें आपको अलग-अलग टाइप की कैटेगरीज बहुत सारी मिल जाएगी, उसमें आपको कलर ऑप्शंस भी मिलेंगे और अलग डिज़ाइन की ब्रा भी मिल जाएगी। तो अगर आपका नाप आता है 32 ए तो आप उसको छोड़कर 32 बी की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि उसमें आपको ऑप्शंस बहुत सारे मिलेंगे। आई होप ये डमी से मेज़र करने के बाद आपको समझ आया होगा कि एकदम परफेक्ट और फिट साइज़ की ब्रा कैसे फाइंड की जाती है। आई होप आज के वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक करना, चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। Bye bye and take care. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।